बच्चों, अब आपके सामने एक बहुत ही मज़ेदार रचना आने वाली है। देखिए आपके सामने एक त्रिभुज ए बी सी दिया हुआ है। आप ध्यान से देखिए, ये त्रिभुज ए बी सी है और हमको एक ऐसे वृत्त की रचना करनी है जो इस त्रिभुज के शीर्षों क्रमशः ए, बी और सी से होकर गुजरता है। अब आप सोचें कि ये तो बहुत आसान काम है, कहीं से हम एक सर्किल लाए, उठा के वृत्त लाए, इसके ऊपर रख के देखें, अगर कहीं नहीं छूता तो हम थोड़ा बड़ा कर दें, लेकिन ये बड़ा करना छोटा करना उतना आसान नहीं जितना आपको लगता है। आपको एक बार में एक ऐसे वृत्त की रचना करनी जो ए से भी गुजरे, बी से भी गुजरे और सी से भी गुजरे। देखिए, आपको ये सवाल ज़रा मुश्किल लग रहा है, लेकिन आप थोड़ा सोचें कि ये कैसे हो सकता है। मान लीजिए हमने एक ऐसे वृत्त की रचना कर ली जी जो इस त्रिभुज के तीनों शीर्षों से होकर गुजरता है, ये हमने कर लिया मान लीजिए। तो अब उस केंद्र के बारे में सोचिए। मान लीजिए उसका केंद्र यहाँ कहीं पर आता है, तो अगर वृत्त ए बी सी तीनों से होकर गुजर रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि केंद्र से ए की दूरी, बी की दूरी और सी की दूरी बराबर होंगी, क्योंकि ये सारे बिंदु वृत्त पर स्थित हैं अगर, तो केंद्र से उनकी दूरियाँ बराबर होंगी, क्योंकि ये सभी दूरियाँ त्रिज्या होंगी। तो यानी ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी होगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि बिंदु ओ एक ऐसा बिंदु है जो ए, बी और सी से तीनों से बराबर दूरी पर है। अब इस बात को छोटे-छोटे टुकड़ों में सोचिए। मान लीजिए आपको कहीं पर बिंदु ओ मिलता है, मान लीजिए यहाँ पर कोई बिंदु है और वो बिंदु बी से भी उतनी दूरी पर है जितनी दूरी सी, जितनी दूरी पर सी से है। तो यानी ऐसा बिंदु आप ढूंढेंगे कहाँ से? आप याद करिए कि आपने एक रचना की थी लंब समद्विभाजक की, और एक छोटा सा प्रमेय भी आपने उसे प्रूफ किया था और ये पाया था कि लंब समद्विभाजक पर स्थित हर बिंदु किसी रेखाखंड से समान दूरी पर होता है। यानी जो इस वृत्त का केंद्र होगा वो बी सी के लंब समद्विभाजक पर होगा, क्योंकि केंद्र है और वृत्त बी और सी से गुजर रहा है, यानी केंद्र से बी और सी की दूरी बराबर है। तो बिंदु ओ ऐसी जगह पर है जो बी और सी से समान दूरी पर है, और ये गुण आपने लंब समद्विभाजक में देखा है। तो इसका मतलब जो इस अभिष्ट वृत्त का केंद्र होगा वो बी सी के लंब समद्विभाजक पर होगा और तभी उसकी बी और सी से दूरी बराबर होगी। ठीक ऐसा ही सोचिए आप किसी भुजा ए सी के लिए चाहे ए बी के लिए। मान लीजिए हम ए बी के लिए सोचते हैं कि वो बिंदु अगर बी से और सी से भी बराबर दूरी पर है तो वो ए से भी बराबर दूरी पर होगा, यानी अगर वो बिंदु ए और बी दोनों से बराबर दूरी पर है तो वो ए बी के लंब समद्विभाजक पर स्थित होगा। तो लंब समद्विभाजक का कोई भी ऐसा बिंदु होगा जो ए बी से बराबर दूरी पर है और बी से भी, बी सी से भी बराबर दूरी पर है। यानी क्या हुआ कि अगर एक बिंदु हमने ऐसा ढूंढा जो बी और सी से बराबर दूरी पर है और वही बिंदु ए और बी से भी बराबर दूरी पर है, यानी वो जो बिंदु होगा वो इन दोनों के लंब समद्विभाजक के कटन बिंदु पर स्थित होगा। और यदि आप तीसरी भुजा का लंब समद्विभाजक खींचें तो वो भी निश्चित रूप से उसी बिंदु से होकर गुजरेगा। तो आपको लगता है कि हम इसका एक लंब समद्विभाजक खींचें और दूसरे का भी लंब समद्विभाजक खींचें और कटन बिंदु प्राप्त कर लें, तो वो जो कटन बिंदु होगा वही वृत्त का केंद्र होगा। तो चलिए, सैद्धांतिक रूप से ये बात सही लगती है, लेकिन हम करके देखते हैं कि ऐसा होता है कि नहीं होता। चलिए, हम सबसे पहले बी सी का लंब समद्विभाजक खींचते हैं। तो आपको याद होगा कि आपने क्या किया था। आप अपने प्रकार को एक बिंदु पर रखते हैं और इतना फैलाते हैं कि वो आधे से अधिक दूरी को ले ले। मान लीजिए हमने ये दूरी चुनी और यहाँ से हमने एक चाप काटा इस तरफ से बी सी के ऊपर की तरफ, और ऐसा ही चाप आपने नीचे की तरफ भी काटा और बिना इसके लंबाई को बदले आपने प्रकार को बी पर रखा और फिर से बी सी के दोनों तरफ आपने चाप इस तरह से काटा कि ये दोनों चाप पहले वाले चाप को कहीं न कहीं काटते हों। तो आपको दो बिंदु मिल रहे हैं, एक इस कटन बिंदु पर और एक दूसरा इस कटन बिंदु पर। यदि आप इन दोनों को मिला दें तो जो आपको रेखा मिलेगी वो बी सी का लंब समद्विभाजक होगी। ये देखिए, हम इन दोनों कटन बिंदुओं को मिलाते हैं। यदि हम इसको कटी हुई लाइन से मिलाएं तो ज़्यादा अच्छा होगा, इससे चित्र हमारे स्पष्ट रहेंगे। ये हमने यहाँ पर इस तरह से मिलाया है इसको। आप देखिए, हम बी सी का लंब समद्विभाजक खींच रहे हैं, एक ऐसी रेखा जो बी सी को दो बराबर भागों में बांटती है और उस पर लंब भी है। ये हमने लंब समद्विभाजक खींचा बी सी का। अब आप जानते हैं कि आपने एक प्रमेय में ये प्रूव भी किया था इसके पहले कि इस पर स्थित हर एक बिंदु बी और सी से बराबर दूरी पर होगा। यानी अगर कोई वृत्त हम ऐसा खींचे जो बी और सी से होकर गुजरता है तो उसका केंद्र यहाँ पर कहीं भी स्थित हो सकता है। यानी यहाँ से कोई सा भी बिंदु आप लें और यदि वहाँ से इसको लेकर के त्रिज्या बनाएं तो जो भी वृत्त आप खींचेंगे इन दोनों से गुजरेगा। लेकिन सवाल केवल बी सी से गुजरने का नहीं है, वो वृत्त ए से भी गुजरता है। यानी जिस तरह से आपने बी सी का लंब समद्विभाजक लिया वैसे ही आपको ए बी का भी लंब समद्विभाजक लेना होगा। तो आप फिर से एक काम करें, हम फिर से एक चाप लें, आप चाहें तो इसी चाप का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ से आप एक ऐसा चाप काटें बी से जो ए बी के दोनों तरफ हो, तो एक चाप हम यहाँ पर काटते हैं। मान लीजिए ये हमने चाप काटा और एक इस ए बी की दूसरी तरफ भी काटा।
ये चाप हमने काटा। अब बिना इस चाप की लंबाई को बदले यहाँ से हम ए पर रखते हैं और फिर एक चाप यहाँ भी काटते हैं। देखिए पहले चाप को यहाँ इस तरह से काट रहा है और दूसरे चाप को यहाँ पर काट रहा है। फिर से दो बिंदु आपको मिल रहे हैं, एक बिंदु यहाँ मिल रहा है आपको और दूसरा बिंदु आपको यहाँ मिल रहा है। इन दोनों बिंदुओं को सावधानी से मिला दें। इस रचना में हमें थोड़ी सावधानी बरतनी पड़ती है क्योंकि हम जरा भी अपने स्थान से खिसके केंद्र की स्थिति बदल जाएगी और जो वृत्त आप खींचेंगे हो सकता है वो ठीक ठीक ए बी सी से न गुजरे। तो थोड़ी सावधानी बरतते हुए हम एक और लाइन यहाँ पर खींचते हैं। इसको भी हम कटी हुई रेखा से प्रदर्शित करें। देखिए हम ये अब जो लंब समद्विभाजक खींच रहे हैं वो ए बी को दो बराबर भागों में बांटता है और उस पर लंब भी है। अब आप देखिए, आपने बी सी का लंब समद्विभाजक खींचा, मान लीजिए इसको आप रेखा एल नाम दें और वैसी ए बी का लंब समद्विभाजक खींचा, इसको आप रेखा एम नाम दे दें। तो अब फिर से एक बार मैं आपको याद दिला दूँ कि एल पर स्थित हर बिंदु बी और सी से बराबर दूरी पर है, यानी एक ऐसा वृत्त हम खींचें जो बी और सी से गुजरता हो तो इस पर आपको कहीं पर भी कोई भी एक बिंदु मिल सकता है। ठीक इसी तरह से एम पर स्थित हर बिंदु बी और ए से बराबर दूरी पर है। यदि हम ऐसा वृत्त खींचें जो ए और बी से गुजरता है तो उसका केंद्र इस एम पर कहीं भी मिल सकता है। लेकिन हमारे पास एक शर्त है कि जो भी हम वृत्त खींचना चाह रहे हैं वो बी, सी और ए तीनों से गुजरता है, यानी एक ऐसा बिंदु चाहिए हमें जो ए बी सी से समान दूरी पर हो, और निश्चित रूप निश्चित रूप से वो बिंदु हमें कहाँ मिलेगा? इन दोनों लंब समद्विभाजकों के कटन बिंदु पर मिलेगा। यानी ये बिंदु आपको यहाँ पर दिख रहा है, इस बिंदु का आप नाम दे दें ओ, ये आपका अभिष्ट वृत्त का केंद्र हुआ। अब यदि आपको त्रिज्या खींचनी है, अब यदि आपको वृत्त खींचना है तो ओ को केंद्र मानना होगा आपको, और किन इन तीनों में से किसी भी एक शीर्ष को नाप लें तो वो जो दूरी होगी वो आपकी वृत्त की त्रिज्या होगी। अब एक बार देख देख लीजिए नाप के, ओ बी, ओ ए और ओ सी बराबर दूरी पर है। तो इस तरह से आप एक बार इनको नाप लिया आपने, आप बहुत सावधानी से एक वृत्त खींचिए, हो सकता है थोड़ा फ़र्क हो लेकिन फिर भी हम कोशिश करते हैं। देखिए ये हम वृत्त की रचना करने जा रहे हैं। बी से गुजरा, ए से भी गुजरा और वो ठीक सी से भी गुजर रहा है और जाकर वापस है मिल रहा है। ये देखिए एक वृत्त बना जो दी हुई त्रिभुज ए बी सी तीनों को शीर्ष से होकर गुजर रहा है। तो इस तरह की रचना आप भी कर सकते हैं, एक बार कोशिश करिए। थोड़ी सी सावधानी रखिए कि जो आप नाप ले रहे हैं वो बराबर हो और जो आकृति बना रहे हैं उसकी साइज़ थोड़ी बड़ी रखिए ताकि त्रुटि का जो प्रतिशत है वो कम हो और आप अपने अभिष्ट त्रिभुज तक, अभिष्ट वृत्त तक पहुंच सकें।
बच्चों, आपने देखा कि हमने एक ऐसे वृत्त की रचना तो कर ली जो दिए हुए त्रिभुज एबीसी के तीनों शीर्षों से होकर गुजर रहा है। प्रायोगिक रूप से आपने देख लिया कि एक ऐसा वृत्त है जो त्रिभुज एबीसी के शीर्ष क्रमशः एबीसी से होकर गुजर रहा है, लेकिन ज्यामिति में हमें इसे सैद्धांतिक रूप से भी सिद्ध करना होगा। क्या केंद्र ओ से बी, सी और ए की दूरियाँ बराबर हैं? तो चलिए इसको भी हम कर लेते हैं और इसके लिए हम एक रचना करते हैं छोटी सी। अगर हम तीनों बिंदुओं की केंद्र ओ से दूरी को बराबर सिद्ध करना चाहते हैं तो हम पहले एक जोड़े को लें। मान लें हम बी और सी को लेते हैं तो बी और सी को मिलाते हुए, बी और सी को ओ से मिलाते हुए दो हम रेखाखंड खींचेंगे। ये मैं लाल स्याही से ये रेखाखंड खींच रहा हूँ। ओ से हमने सी को मिलाया और ओ से बी को भी मिला दिया। ये देखिए ओ से बी को मिला दिया। अब यदि हम ये सिद्ध कर पाएँ कि ओ बी बराबर ओ सी है, तब हम सैद्धांतिक रूप से कह सकते हैं कि जो बात हम पहले कह रहे थे कि ओ एक ऐसा बिंदु है जो बी और सी से बराबर दूरी पर है, सिद्ध हो पाएगा। तो देखिए त्रिभुज ओ बी सी को गौर से आप देखें, हम यहाँ लिख लेते हैं त्रिभुज ओ बी सी में क्या क्या हो रहा है। हमको मालूम है कि जो एल रेखा है वो बी सी पर लंब है और उसका अर्धक भी है, यानी यहाँ जो कोण बन रहा है वो समकोण है। इसको हम इस तरह से दिखाएँ, ये दोनों कोण समकोण है, ये हमको मालूम है क्योंकि एल उसका अर्धक है। और इसको हम एक नाम और दे दें, मान लीजिए पी नाम दे दें, पी बी बराबर पी सी, क्योंकि फिर से हम कहेंगे कि एल बी सी का अर्धक है तो वो बी सी को दो बराबर भागों में बांटता है, यानी पी मध्य बिंदु होगा। तो आप कह सकते हैं कि पी बी बराबर पी सी और ओ पी दोनों त्रिभुजों में उभयनिष्ठ है। अगर हम ओ बी पी और ओ सी पी दो अलग अलग त्रिभुज देखें तो ओ बी सी को तो पहले हमने दो त्रिभुजों में पहले बांटा, ओ पी बी लिख लें हम, त्रिभुज ओ पी बी और त्रिभुज O P C, O P C. अब इन दोनों त्रिभुजों में हम देख रहे हैं कि क्या सर्वांग समता है। तो सर्वांग समता के लिए कुछ अवयवों को हमको बराबर करना पड़ेगा। तो जो बात अभी हम कह रहे थे कि कोण P दोनों तरफ, माने कोण ओ पी बी, कोण ओ पी बी बराबर कोण ओ पी सी, ये दोनों समकोण हैं क्योंकि एल उनका लंबार्धक है। और दूसरी बात, पी बी बराबर पी सी, पी बी बराबर पी सी। फिर से आप कह सकते हैं लंब एल जो है बी सी का लंबार्धक, यानी एल इस पूरे रेखाखंड बी सी को दो बराबर हिस्सों में बांटता है, यानी पी बी बराबर पी सी। ये भी बात सिद्ध हो गई। अब आप तीसरी चीज़ देखिए, जो ओ पी रेखाखंड है वो दोनों त्रिभुजों में है, ओ पी बराबर ओ पी। त्रिभुज ओ पी बी में भी ओ पी है और ओ पी सी में भी ओ पी है। तो ये जो तीन चीज़ें हैं क्या बनाती हैं देखिए, एक रेखाखंड ये जो खुद के बराबर है और ये रेखाखंड इसके बराबर है और इनके बीच का कोण भी आपस में बराबर है। तो आपको मालूम है कि भुजा कोण भुजा वाले प्रमेय से आप कह सकते हैं कि यदि किसी एक त्रिभुज की दो भुजाएँ और उनके बीच का कोण दूसरे त्रिभुज की दो भुजाओं और उनके बीच के कोण के क्रमशः बराबर हो तो दोनों त्रिभुज सर्वांग सम होते हैं। तो ऐसी स्थिति में इन दोनों त्रिभुजों के बारे में आप कह सकते हैं कि त्रिभुज ओ पी बी सर्वांग सम है त्रिभुज ओ पी सी के, यानी ये जो त्रिभुज आप देख रहे हैं वो इस त्रिभुज के सर्वांग सम है। ऐसी स्थिति में इस त्रिभुज के जो शेष अवयव हैं वो भी आपस में बराबर होंगे। तो ओ बी अपनी संगत भुजा ओ सी के बराबर होगा, तो आप इसको लिख सकते हैं कि ओ बी बराबर ओ सी। तो देखिए आपने ये प्रूफ किया कि जो ओ बी की लंबाई है, जो इस वृत्त की त्रिज्या है, वो दूसरी वाली त्रिज्या ओ सी के बराबर है, यानी हम कह सकते हैं कि बिंदु ओ बी और सी से बराबर दूरी पर है, यानी ओ उस वृत्त का केंद्र है जो बी और सी से होकर गुजरता है। ठीक इसी तरह से आप किसी भी और दो भुजाओं को ले लें, ए बी को भी ले लें और ए सी को भी ले लें, तब ठीक इसी तरह से आप सिद्ध कर सकते हैं कि ओ की जिस तरह से बी से दूरी और सी से दूरी बराबर है, ठीक उसी तरह से उसकी दूरी ए से भी बराबर है। यानी ओ एक ऐसे वृत्त का केंद्र है जो क्रमशः ए, बी और सी तीनों से होकर गुजरता है। तो यह सैद्धांतिक रूप से भी आपने सिद्ध किया कि ऐसे वृत्त की रचना संभव है जो किसी दिए हुए त्रिभुज के शीर्षों से होकर गुजरती है। तो ये आपकी उस प्रमेय का दूसरा भाग था जो आप इस तरह से सिद्ध कर सकते हैं।